सभी को ओम शानते आज हैं साथ जुलाई दोहजार चौबिस प्राता मुरली आज हम सुनेंगे अव्यक्त बापतादा के महावाक्य रिवाइस कोर्स में हम सुनेंगे ग्यारा नवंबर दोहजार की वाणी का सार संपूर्णता की समीपता द्वारा प्रत्यक्षता के श्रेष्ट समय को समीप लाओ आज पापतादा अपने होलियस्ट, हाइस्ट, लकियस्ट, स्वीटेस्ट बच्चों को देख रहे हैं किस प्रकार के बच्चों को देख रहे हैं होलियस्ट, हाइस्ट, लकियस्ट, स्वीटेस्ट बच्चों को देख रहे हैं सारी विश्व में समय प्रती समय होलियस्ट आत्माएं आती रही हैं आप भी holiest हो, लेकिन आप श्रेष्ट आत्माएं प्रकृति जीत बन प्रकृति को भी सतोप्रधान बना देती हो। सतो प्रधान पवित्र बना देती है। इसलिए आप सभी आत्माएं प्रकृती का यह शरीर भी पवित्र प्राप्त करती हो। विश्व के जड़ चैतन्य सर्व को पवित्र बना देती है। अपने को समझते हो कि हम विश्व की होलियस्ट आत्माएं हैं। हाइस्ट भी हो क्यूं हाइस्ट हो क्यूंकि उचे ते उचे भगवान को पैचान लिया है। उचे ते उचे बाप द्वारा उचे ते उची आत्माएं बन गए। साधारन स्मृती वृत्ती द्रिष्टी कृती सब बदल कर श्रेष्ठ स्मृती स्वरूप श्रेष्ठ वृत्ती श्रेष्ठ द्रिष्टी बन गई किसी को भी मिलते हो तो किस वृत्ती से मिलते हो ब्रदर हुट वृत्ती से आत्मिक दृष्टी से कलियान की भावना से प्रभू परिवार के भाव से तो हैस्ट हो गए ना बदल गए ना और लखियस्ट कितने हो कोई जोतिशी ने आपके भागय की लकीर नहीं खीची है स्वयम भागय विधाता ने आपके भागय की लकीर खीची और गैरंटी कितनी बड़ी दी है 21 जन्मों के तकदीर की लकीर के अविनाशी की गैरंटी ली है क्या किया है 21 जनमों के तकदीर की लकीर के अविनाशी की गैरंटी ली है एक जनम की नहीं 21 जनम कभी दुख और अशान्ती की अनुभूती नहीं होगी सदा सुखी रहेंगे तीन ही आप सब को बाप द्वारा वर्से में प्राप्त हो गया है क्या क्या बाबा कह रहे हैं कि तीन बाते जीवन में चाहिए हेल्थ, वेल्थ और हैप्पी ये तीनों ही आप सब को बाप द्वारा वर्से से प्राप्त हो गया है क्या कहा आज बापतादा ने कि एक जनम की नहीं 21 जनम कभी दुख और अशान्ती की अनुभूती नहीं होगी सदा सुखी रहेंगे तीन बाते जीवन में चाहिए हेल्थ, वेल्थ और हैप्पी ये तीनों ही आप सब को बाप द्वारा वर्से में प्राप्त हो गया गैरंटी है ना, 21 जनमों की सभी ने गैरंटी ली है, पीछे वालों को गैरंटी मिली है, सभी हाथ उठा रहे हैं, बहुत अच्छा बच्चा बनना अर्थात बाप द्वारा वर्सा मिलना बच्चा बन नहीं रहे हो, बन रहे हो क्या? बच्चे बन रहे हो या बन गए हो? बच्चा बनना नहीं होता, पैदा हुआ और बना पैदा होते ही बाप के वर्से के अधिकारी बन गए तो ऐसा श्रेष्ट भाग्य बाप द्वारा अभी प्राक्त कर लिया और फिर रिचेष्ट भी हो ब्रामन आत्मा शत्रिय नहीं ब्रामन ब्रामन आत्मा निश्चे से अनुभव करती है कि मैं श्रेष्ट आत्मा मैं फलाना नहीं, आत्मा richest in the world है, ब्रामन है तो richest in the world है, क्योंकि ब्रामन आत्मा के लिए परमातम याद से हर कदम में पदम है, तो सारे दिन में कितने कदम उठाते होंगे, सोचो, सारे दिन में कितने कदम उठाते होंगे, यह परमातमा पूछ रह हैं सोचो हर कदम में पदम तो सारे दिन में कितने पदम हो गए ऐसी आत्माएं बाप द्वारा बन गए मैं ब्रामन आत्मा क्या हूं यह याद रहना ही भाग्य है तो आज बापतादा हर एक के मस्तक पर भाग्य का चमकता हुआ सितारा देख रहे हैं आप भी अपने भाग्य का सितारा देख रहे हो बाप तदा बच्चों को देख खुश होते हैं या बच्चे बाप को देख खुश होते हैं कौन खुश होता है बाप या बच्चे कौन बच्चे बाप खुश नहीं होता बाप खुश नहीं होता पूछ रहे हैं बाबा कहरें बाप तदा बच्चों को देख खुश होते हैं या बच्चे बाप को देख खुश होते हैं कौन खुश होता है बाप या बच्चे कौन बच्चे बाप खुश नहीं होता ये बाप सवाल पूछ रहे बाप बच्चों को देख खुश होते और बच्चे बाप को देख खुश होते हैं दोनों खुश ह यह क्योंकि बच्चे जानते हैं कि यह प्रभुमिलन यह परमातम प्यार यह परमातम वर्षा यह परमातम प्राप्तिया अभी वही प्राप्त होती है। अब नहीं तो कब नहीं ऐसे हैं बाप तदा अभी सिर्फ एक बात बच्चों को रिवाइस करा रहे हैं कौन सी बात होगी समझ तो गए हो यही बाप तदा रिवाइस करा रहे हैं कि अब श्रेष्ट समय को समीप लाओ यह विश्व की आत्माओं का आवाज है लेकिन लाने वाले कौन आप हो या और कोई है ऐसे सुहावने श्रेष्ट समय को समीप लाने वाले आप सभी हो अगर हो तो हाथ उठाओ अच्छा फिर दूसरी बात भी है वह भी समझ गए हो तब हस रहे हो अच्छा उसकी तारीक कौन सी है देट तो फिक्स करो ना उसकी तारीक कौन सी है देट तो फिक्स करो ना अभी देट फिक्स की ना की फॉरिनर्स का टर्न होना है अभी देट फिक्स की ना की फॉरिनर्स का टर्न होना है तो ये देट तो फिक्स कर ली तो जो समय को समीप लाने वाली आत्माएं बोलो इसकी डेट कौन सी है बाप तादा क्या समझा रहे है डेट तो फिक्स करो ना अभी डेट फिक्स की ना कि फॉरिनर्स का टर्न होना है तो यह डेट तो फिक्स कर ली बाबा बोल रहे है तो यह डेट तो फिक्स कर ली, तो ओ, तो ओ समय को समीप लाने वाली आत्माएं बोलो, इसकी डेट कौन सी है, वह नजर आती है, पहले आपकी नजरों में आए, तब विश्व पर आवे, क्या समझा रहे हैं? तो ओ समय को समीप लाने वाली आत्माएं बोलो, इसकी डेट कौन सी है, वह नजर आती है, पहले आपकी नजरों में आए, तब विश्व पर आवे, बाप तादा जब अमरित वेले विश्व में चक्र लगाते हैं, तो देख देख सुन सुन रहम आता है, मौज में भी हैं, ल दातापन का पाड तीवरगती से विश्व के आगे प्रत्यक्ष करेंगे, बाबा पूछ रहे हैं, कि तो बाप तादा पूछते हैं, कि है दाता के बच्चे मास्टर दाता, कब अपने मास्टर दातापन का पाड तीवरगती से विश्व के आगे प्रत्यक्ष करेंगे, या अभी परदे के अंदर तयार हो रहे हो तयारी कर रहे हो विश्व परिवर्तन के निमित आत्माएं अब विश्व की आत्माओं के उपर रहम करो क्या कह रहे हैं विश्व परिवर्तन के निमित आत्माओं अब विश्व की आत्माओं के उपर रहम करो होना तो है ही यह तो निश्चित है और होना भी आप निमित आत्माओं द्वारा ही है सर्फ देरी किस बात की है बाप तादा यह एक सरीमनी देखने चाते हैं कि हर एक ब्रामन बच्चे के दिल में संपन्नता और संपूर्णता का जंडा लहराया हुआ दिखाई दे जब हर भ्रामन के अंदर संपूर्णता का जंडा लहराएगा तब ही विश्व में बाप की प्रत्यक्षता का जंडा लहराएगा तो यह फ्लैग सरीमनी बाप तादा देखने चाते हैं जैसे शिवरातरी पर शिव अवतरन का जंडा लहराते हो ऐसे अभी शिव शक्ती पांडव अवतरन का नारा लगे कौनसा नारा लगे? ऐसे अभी शिव शक्ती पांडव अवतरन का नारा लगे एक गीत बजाते हो ना शिव शक्तियां आ गई अभी विश्व ये गीत गाए कि शिव के साथ शक्तियां पांडव प्रत्यक्ष हो गए पर्दे में कहां तक रहेंगे पुछ रहे हैं पर्दे में कहां तक रहेंगे पर्दे में रहना अच्छा लगता है थोड़ा थोड़ा अच्छा लगता है अच्छा नहीं लगता तो हटाने वाला कौन बाबा ड्रामा हटाएगा या आप हटाएंगे जब आप हटाएंगे तो देरी क्यूं तो ऐसे समझे ना कि परदे में रहना अच्छा लगता है क्या कहा बाप तदा ने कि जब आप हटाएंगे तो देरी क्यूं तो इन बातों को आज हमने क्या करना है समझना है और इसे फॉलो करना तो बाप तदा कहते हैं परदे में रहना अच्छा लगता है थोड़ा थोड़ा अच्छा लगता है अच्छा नहीं लगता तो हटाने वाला कौन बाबा हटाएगा कौन हटाएगा ड्रामा हटाएगा या आप हटाएंगे जब आप हटाएंगे तो देरी क्यों तो ऐसे समझे ना कि परदे में रहना अच्छा लगता है बस बाप तदा की अभी सिर्फ एक ही यह श्रेष्ट आशा है सब गीत गाएं वाह आ गये आ गये आ गये हो सकता है देखो दादियां सभी कहती है हो सकता है फिर क्यों नहीं होता कारण क्या जब सभी ऐसे ऐसे कर रहे हैं फिर कारण क्या है सभी संपन नहीं बने हैं क्यों नहीं बने हैं डेट बताओ ना डेट तो बाबा आप बताएंगे बाप तदा का महामंत्र याद है बाप तदा क्या कहते हैं कब नहीं अब दादी जी कह रही हैं ब अच्छा बाप तादा जो डेट बताएगा उसमें अपने को मोल्ड करके निभाएंगे पांडव निभाएंगे पक्का अगर नीचे उपर किया तो क्या करना पड़ेगा आप डेट देंगे तो कोई नीचे उपर नहीं करेगा मुबारक हो अच्छा अभी डेट बताते हैं द कम से कम छे मास में छे मास कब तक पूरा होगा मैं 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 खतम बाप तादा फिर भी मार्जिन देते हैं कि कम से कम इन छे मास में जो बाप तादा ने पहले भी सुनाया है और अगले सीजन में भी काम दिया था कि अपने को जीवन मुक्त स्थिती के अनुभव में लाओ क्या समझा रहे हैं बाप तदा कि कम से कम छे मास में छे मास कब तक पूरा होगा मैं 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 खतम बाप तदा फिर भी मारजीन देते हैं कि कम से कम इन छे मास में जो बाप तदा ने पहले भी सुनाया है और अगले सीजन में भी काम दिया था कि अपने को जीवन मुक्त स्थिती के अनुभव में लाओ सत्युक के शृष्टी की जीवन मुक्ती नहीं, संगम युग की जीवन मुक्त स्टेज, कोई भी विगन परिस्थितियां, साधन वा मैं और मेरा पन, मैं बोडी कॉंशेसनेस क और मेरा बोडी कॉंशेसनेस की सेवा का, इन सब के प्रभाव से मुक्त रहना, ऐसे नहीं कहना कि मैं तो मुक्त रहने चाहता था, लेकिन यह विगन आ गया यह बात ही बहुत बड़ी हो गई न, छोटी बात तो चल जाती है, यह बहुत बड़ी बात थी, यह बहुत पेपर था बड़ा विगन था बड़ी परिस्थिती थी कितनी भी बड़े थे बड़ी परिस्थिती विगन साधनों की आकरशन सामना करे सामना करेगी यह पहले ही बता देते हैं लेकिन कम से कम छे मास में 75% मुख्थ हो सकते हो क्या पूछ रहे हैं परमात्मा हम सभी बच्च कितनी भी बड़े ते बड़ी परिस्थिती विगन साधनों की आकर्षन सामना करेगी यह पहले ही बता देते हैं लेकिन कम से कम छे मास में 75% मुक्त हो सकते हो बाप तदा 100% नहीं कह रहे हैं 75% पौने तक तो आएंगे तक पूरे पर पहुंचेंगे न तो छे मास में एक मास म भी नहीं 6 मास दे रहे हैं क्या कह रहे हैं तो छे मास में एक मास भी नहीं 6 मास दे रहे हैं वर्ष का आधा तो क्या यह डेट फिक्स कर सकते हो देखो दादियों ने कहा है फिक्स करो दादियों का हुकम तो मानना है ना डिजल्ट देखकर तो बाप तदा स्वतही आकर्श कह रहे हैं इसके लिए फिर आगे टाइम देंगे तो इसमें एवर रेडी हो एवर रेडी नहीं छे मास में रेडी पसंद है या थोड़ी हिम्मत कम है पता नहीं क्या होगा शेर भी आएगा बिल्ली भी आएगी सब आएंगे विगन भी आएंगे परिस्थितियां भी साधन के प्रभाव से मुक्त रहना पसंद है तो हाथ उठाओ टीवी घुमाओ अच्छी तरस से हाथ उठाओ नीचे नहीं करना अच्छी सीन लग रही है अच्छा इनिएडवांस मुबारक हो ये नहीं कहना इसको तो बहुत मरना पड़ेगा मरो या जीओ लेकिन बनना है ये मरना मीठा मरना है इस मरने में दुख नहीं होता है ये मरना अनिकों के कल्यान के लिए मरना है इसलिए इस मरने में मज़ा है दुख नहीं है सुख है कोई बहाना नहीं करना ये हो गया ना इसलिए हो गया ये हो गया बहाने बाजी नहीं चलेगी बहाने बाजी करेंगे क्या नहीं करेंगे ना उरती कला की बाजी करना और कोई ये सब समाप्ट क्या क्या समाप्ट ? खीक है ना ! सब के चेहरे तो खिल गए है ! जब 6 ماास के बाद मिलने आएंगे तो कैसे चेहरे होंगे ? तब भी फोटो निकालेंगे क्या कै रही है ! शेमास के बाद भी बापतादा फोटो निकालेंगे डबल फॉरिनर्स आएं हैं न तो डबल प्रतिग्या करने का दिन आ गया दूसरे किसको नहीं देखना सी फादर सी ब्रह्मा मदर दूसरा करे न करे करेंगे तो सभी फिर भी उनके प्रतिवी रहम भाव रखना कौनसा भाव रहम भाव कमजोर कोशु भावना का बल देना कमजोरी नहीं देखना ऐसी आत्माओं को अपने हिम्मत के हाथ से उठाना उचा करना हिम्मत का हाथ सदा स्वयम प्रती और सर्वक के प्रती बढ़ाते रहना हिम्मत का हाथ बहुत शक्तिशाली है और बाप तदा का वरदान है हिम्मत का एक कदम बच्चों का हजार कदम बाप की मदद का क्या कह रहे हैं और बाप तदा का वरदान है हिम्मत का एक कदम बच्चों का हजार कदम बाप की मदद का निस्वार्थ पुरुशार्थ में पहले मैं किसमें पहले मैं निस्वार्थ पुरुशार्थ में निस्वार्थ पुरुशार्थ स्वार्थ का पुरुशारत नहीं निस्वार्थ पुरुशारत इसमें जो ओटे व ब्रह्मा बाप समान ब्रह्मा बाप से तो प्यार है ना तब तो ब्रह्मा कुमारी वा ब्रह्मा कुमार कहलाते हो ना जब चैलेंज करते हो कि सेकेंड में जीवन मुक्ति का वर्सा ले लो तो अभी सेकेंड में अपने को मुक्त करने का अटेंशन क्या कह रहे हैं जब हम बच सेकेंड में अपने को मुक्त करने का अटेंशन अभी समय को समीप लाओ आपके संपुर्णता की समीपता श्रेष्ठ समय को समीप लाएगी मालिक हो ना राजा हो ना पूछ रहे हैं मालिक हो ना राजा हो ना सुराज जदिकारी हो तो ओडर करो राजा तो ओडर करता है ना य यह नहीं करना है यह करना है बस ओडर करो अभी अभी देखो मन को क्यूंकि मन है मुख्य मंत्री तो हे राजा अपने मन मंत्री को सेकेंड में ओडर कर अशरीरी विदेही स्थिती में स्थित कर सकते हो करो ओडर एक सेकेंड में पांच मिनिट ड्रिल अच्छा सदा लवलीन औ और लकी आत्माओं को बाप्तादा द्वारा प्राप्त हुई सर्व प्राप्तियों के अनुभवी आत्माओं को सुराज अधिकारी बन अधिकार द्वारा सुराज करने वाली शक्तिशाली आत्माओं को सदा जीवनमुक्त स्थिती के अनुभवी हाईस्ट आत्माओं को होलियस्ट आत्माओं को बापतादा का याद प्यार और नमस्ते तो बापतादा बच्चों को क्या कह रहे हैं सदा लवलीन और लकी आत्माओं को बापतादा द्वारा प्राप्त हुई सर्व प्राप्तियों के अनुभवी आत्माओं को स्वराज अधिकारी बन अधिकार द् श्रेष्ट भाग्य की लकीर द्वारा लकियस्ट आत्माओं को सदा पवित्रता की दृष्टी वृत्ती द्वारा सुव परिवर्तन करने वाली होलियस्ट आत्माओं को बापतदा का याद प्यार और नमस्ते और हम रुहानी बच्चों की रुहानी बापतदा को भी याद प परिवार में पहुँच गए है ना ये छोटा सा स्वीट परिवार प्यारा लगता है ना और आप भी कितने प्यारे हो गए हो सबसे पहले परमातम प्यारे बन गए बने है ना बन गए या बनेंगे देखो आप सब को देखकर सब कितने खुश हो रहे हैं क्यों खुश हो रहे हैं सभी के चेहरे देखो बहुत खुश हो रहे हैं क्यों खुश हो रहे हैं क्यूंकि जानते हैं कि यह सब गौडली मेसेंजर बन आत्माउं को मेसेज देने के निमित आत्माएं हैं क्या है गौडली मेसेंजर पांचों खंडों के हैं तो पांच खंडों में मेसेज योग लेके आगे बढ़ते रहना सभी के संकल्प बापतादा के पास पहुच रहे हैं संकल्प बहुत अच्छे अच्छे चल रहे हैं ना प्लैन बन रहे हैं तो प्लैन को प्रैक्टिकल लाने में हिम्मत आपकी और मदद बापकी और भ्रामन परिवार की सिर्फ निमित बनन कार्य में आओ तो बाबा मैं इंस्ट्रुमेंट सेवा के अर्थ तयार हूं मैं इंस्ट्रुमेंट हूं चलाने वाले आप ही चलाएगा चलाने वाला आप ही चलाएगा यह निमित भाव आपके चेहरों पर निर्मान और निर्मान भाव प्रत्यक्ष करेगा करावन हार निमित बनाए कार्य कराएगा माइक आप और माइट बाप की तो सहज है ना तो निमित बनके याद में हाजिर हो जाओ बस तो आपकी सुरत आपके फीचर्स वतही सेवा के निमित बन जाएंगे सिर्फ बोल द्वारा सेवा नहीं करेंगे लेकिन फीचर्स द्वारा भी आपकी आंतर क्ता है में हाँ आत्म यह लौकिक मैं फलाना हूं यह लौकिक तो कौन हो अलौकिक कोन अच्छा है बापत दा वा परिवार के सामने पहुँच गए यह बहुत अच्छी हिम्मत रखी देखो आप भी कोटों में कोई निकले ना आप भी कोटों में कोई निकले ना कितना गुरूप था उसमें से कितने आये हो तो कोटों में कोई निकले ना अच्छा है बाप तदा को गुरूप पसंद है और यह देखो कितने खुश हो रहे हैं आप से ज्यादा यह खुश हो रहे हैं क्यूंकि सेवा का रिटर सामने देख खुश हो रहे हैं बाबा इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं खुश हो रहे हैं ना मेनत का फल मिल गया अच्छा अभी तो बालक सो मालिक हो बालक मास्टर है बच्चे को सदा कहा जाता है मास्टर बालक मास्टर है बच्चे को सदा कहा जाता है मास्टर क्या कहा अभी तो बालक सो मालिक हो बालक मास्टर है बच्चे को सदा कहा जाता है मास्टर अच्छा आज का वर्दान सफल करने की विधी से सफलता का वर्दान प्राप्त करने वाले वर्दानी मूरत भव विस्तार में संगम युग पर आप बच्चों को वर्सा भी है तो वर्दान भ अच्छा है तो फल नहीं मिले यहो नहीं सकता तो जैसे दूसरों को कहते हो कि समय संकल्प संपत्ति सब सफल करो क्या सफल करो समय संकल्प संपत्ति ऐसे अपने सर्व खजानों की लिस्ट को चेक करो कि कौन सा खजाना सफल हुआ और कौन सा व्यर्थ सफल करते रहो तो सर्व खजानों से संपन्न वर्दानी मुरत बन जाएंगे स्लोगन है परमातम एवाड लेने के लिए वियर्थ और निगटिव को अवॉइड करो अच्छा सभी को ओम शान्ती झाल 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 झाल